Hello magical minds, welcome to Educogravity study channel. I hope you all doing well. तो मैजिकल माइंड्स, आज का जो हमारा सेशन है ये बेस्ड होने वाला है Mizoram के ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, रिवर्स, फेस्टिवल्स और जो भी इम्पोर्टेंट ट्राइब्स है उस चीज़ को हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Mizoram को देखेंगे। ये रहा Mizoram हमारा। इसके बारे में हम मैप में देख लेते हैं किन स्टेट से बॉर्डर शेयर करता है। तो देखिए सेवन सिस्टर के जो तीन स्टेट्स है उससे बॉर्डर शेयर करता है। एक है त्रिपुरा, आसाम और आपका मणिपुर। और इंटरनेशनली बात करें तो ये बांग्लादेश और म्यांमार से बॉर्डर शेयर करता है। अब थोड़ा सा इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए जो हमारा Mizoram स्टेट है वो पहले पार्ट था आसाम का, फिर ये यूनियन टेरिटरी बना ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 1972 में और पूरी तरह से स्टेट बना ट्वेंटी फरवरी 1987 में। टोटल डिस्ट्रिक्ट 11 है, कैपिटल अजावल है। फिर बात करेंगे स्टेट लेजिस्लेचर की तो वो यूनिकैमरल है जिसमें 40 सीट्स है। Mizoram लेजिस्लेटिव असेंबली 40 सीट्स के साथ। नेशनल पार्लियामेंट की बात करें तो राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है। हाई कोर्ट है आपका गुवाहाटी हाई कोर्ट है। एरिया की, एरिया के रैंक से बात करें तो इंडिया में इसका रैंक है ट्वेंटी फोर्थ रैंक है। पॉपुलेशन जो है, पॉपुलेशन वाइज बात करें तो ट्वेंटी सेवन्थ रैंक है। और जो अर्बन में है वो 52% अर्बन पॉपुलेशन है और 47% आपको रूरल पॉपुलेशन देखने को मिलेगा। फिर हम बात करेंगे इसके जो, यहाँ का जो, जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो है फार्मिंग, लेकिन रिसेंट ईयर्स में यहाँ पे कुछ सर्विस सेक्टर में भी आपको इसमें डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। तो चलिए इसकी अब डिटेल को देख लेते हैं। ज्योग्राफी की बात करें तो Mizoram जो है वो लैंडलॉक कंट्री है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में इंडिया में। बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार से ईस्ट और साउथ साइड से और आसाम से वेस्ट, मणिपुर से नॉर्थ साइड से। जाना जाता है अपने रोलिंग हिल्स के लिए, वैलीज के लिए, रिवर्स के लिए, लेक्स के लिए। 21 मेजर हिल रेंजेस हैं जो कि सबसे हाईएस्ट है फांगफुई लांग, जिसे हम ब्लू माउंटेन भी कहते हैं। ठीक, ये एक ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ब्लू माउंटेन किसे कहते हैं और ये कहाँ पर है। तो ये आपका Mizoram स्टेट में है जिसका नाम फांगपुई त्लांग भी कहा जाता है। हाईएस्ट माउंटेन हिल रेंज है ये Mizoram का। फिर बात करेंगे क्लाइमेट का। जो क्लाइमेट है Mizoram का वो है आपका ट्रॉपिकल मॉनसूनल, गर्माहट वाला उष्णकटिबंधीय मॉनसून है, जिसमें आपको देखने को मिलेगा हॉट ह्यूमिड समर। गर्मी जो होती है वो गर्म होता है और जो आपका विंटर सीजन है वो आपको ठंडा और ड्राई देखने को मिलेगा। और रेनफॉल की बात करें तो रेनफॉल काफ़ी अच्छा होता है, 2000 से 3000 मिलीमीटर के अप्रॉक्स। ज्योग्राफी में फॉरेस्ट की बात करें तो जो आपका फॉरेस्ट एरिया है वो पूरी तरह से अच्छा है, फॉरेस्ट एरिया बहुत है। 80% जो लैंड है वो पूरा फॉरेस्ट से कवर है।
जिसमें आपको variety of wild life in देखने को मिलेगा, फ्लोरा फौना, जिसमें वाइल्ड लाइफ की बात करें टाइगर्स, डियर, मंकी, एलिफेंट्स देखने को मिलेगा। रिवर की बात करें तो तुलांग रिवर है जिसे धालेश्वरी नदी भी कहा जाता है, जो कि मिजोरम की सबसे लंबी नदी है, जिसकी टोटल लेंथ है 185 किलोमीटर। ये जो नदी है इसका ओरिजिन होता है म्यांमार से, फिर ये बराक रिवर में जाके मिलती है थ्रू मिजोरम। जो तुलांग रिवर है वो सो इम्पोर्टेंट है source of water for irrigation और ड्रिंकिंग वाटर के लिए, और ट्रांसपोर्टेशन और हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के लिए भी ये नदी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब फिर बात करते हैं चिमतुईपुई रिवर की, जिसे कोलोदाइन रिवर भी कहा जाता है। ये सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है मिजोरम का, जिसका लेंथ है 159 किलोमीटर। ये भी आपको म्यांमार के चीन हिल से इसका ओरिजिन देखने को मिलेगा। ये आपके मिजोरम से होते हुए ये बांग्लादेश में जाके मिलती है। ये आपको पॉपुलर डेस्टिनेशन है वाइट वाटर राफ्टिंग के लिए और काइकिंग्स के लिए। फिर बात करेंगे तुरियल रिवर, जिसे सोनाई रिवर भी कहा जाता है। ये ट्रिब्यूटरी है बराक रिवर का, जो कि ओरिजिनेट होता है मिजोरम के सदर्न पार्ट में, हाँ, और फिर फ्लो करता है नॉर्दर्न वर्ड साइड, जिस बराक रिवर आसाम में जाने से पहले। ये भी आपका सोर्स है पानी, वाटर, ड्रिंकिंग वाटर के लिए, इरिगेशन के लिए और drink hydro electricity power generation. और फिर बात करेंगे तुइवल रिवर, ये ट्रिब्यूटरी है आपका तुलांग रिवर का, जो मिजोरम की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है उसकी, और ये आपको ओरिजिनेट इसका होता है मिजोरम के सेंट्रल पार्ट से, और फिर यहाँ से ये तुलांग जो है वो एजावल होते हुए आपको यहाँ बीच में से जाती है ये नदी। तो हमें इम्पोर्टेंट रिवर्स का जानना ज़रूरी है और साथ ही साथ देखना है कि उसका जो ओरिजिन है वो किस एरिया से होता है। फिर बात करेंगे जो मिजोरम है वो अपने लेक्स, वैलीज, रिवर्स इन सब के लिए तो फेमस है। कहा मिजोरम में 21 मेजर हिल्स हैं, ठीक। और सेंसस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो मिजोरम जो है वो सेकेंड सेकेंड पोजीशन है उसके लिटरेसी रेट में। यहाँ की जो पॉपुलेशन है 91.58% जो पॉपुलेशन है वो लिटरेट है। आफ्टर केरला के बाद इसका नंबर आता है। और सैनिटेशन के मामले में भी बात करें तो ये हाईएस्ट स्कोर रखता है, सेकेंड हाईएस्ट अर्बनाइजेशन स्कोर है इसका, जिसमें 22 टाउन्स हैं, क्योंकि इसकी जो मोस्ट पॉपुलेशन है अप्रॉक्स अबव the 55% वो आपका अर्बन एरिया में ही रहते हैं। चलिए बात करते हैं लेक्स की। लेक्स में लुंगलेई लेक जो है वो आपका है, ये मिजोरम का लार्जेस्ट लेक है, जिसकी total surface area 12 square kilometre, काफ़ी बड़ा लेक है ये। ये भी आपका एक पॉपुलर डेस्टिनेशन है, अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए वर्ल्ड फेमस है ये। ये देखिए इस इस लेक का ये पिक्चर है। फिर बात करेंगे तामदिल लेक। तामदिल लेक जो है वो नेचुरल लेक है। ऐज़वाल डिस्ट्रिक्ट में आपको जो मिजोरम की कैपिटल है वहाँ पे ये लेक है। ये आ, आपको ये भी वर्ल्ड फेमस है, पॉपुलर डेस्टिनेशन है टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से देखें तो, और ये आपको बोटिंग, फिशिंग और स्विमिंग के लिए फेमस है। फिर बात करेंगे रंगदिल लेक। रंगदिल लेक जो है वो आपका स्मॉल लेक है जो चंपाई डिस्ट्रिक्ट, मिजोरम के चंपाई डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। ये भी आपका फेमस है बर्ड बर्ड वॉचिंग के लिए। ये इसका पिक्चर है बर्ड वॉच बर्ड वॉचिंग के लिए। और यहाँ पे आपको बहुत सारे बर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, इंक्लूडिंग हेरॉन्स, एग्रेट्स और डक्स के लिए ये इंटरनेशनल है। और ये इसका जो शेप है वो हर्ट की तरह है, इसीलिए को रंगदिल लेक भी कहा जाता है। फिर बात करेंगे इकोनॉमिक की। जो मिजोरम की इकोनॉमिक है वो मोस्ट, जो मेजॉरिटी ऑफ पर्सन है वो एग्रीकल्चर पे डिपेंड है और इसी से 70% जो है आपका जो स्टेट का वर्कफोर्स पे डिपेंड है और इसी से जो स्टेट का जीडीपी है वो ज़्यादा कंट्रीब्यूट इसी सेक्शन से होता है जो पैसे आते हैं। अब देखिए एग्रीकल्चर में देखें तो जो मेन क्रॉप्स हैं मिजोरम के वो है मेज़, मिलेट, पल्सेस और अभी ये लाइफ स्टॉक सेक्टर में भी आगे बढ़ रहा है जिसमें ये पालन करता है आपके पिग्स, पोल्ट्री फार्मिंग के लिए भी ये अच्छा डेस्टिनेशन माना जा रहा है। फिर टूरिज्म जो है इसका सेकेंड इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूटर है जीडीपी में। टूरिज्म जो है देखिए मिजोरम इकॉनमी में इम्पॉर्टेंट अपना रोल प्ले कर रहा है। नंबर ऑफ नेचुरल अट्रैक्शन के लिए जिसमें कि आपको वाइल्ड लाइफ्स हैं, नेचुरल लेक्स हैं, हिल्स स्टेशंस देखने को मिल जाएंगे। कुछ इंपॉर्टेंट आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं जैसे कि चंपाई मरलेन NATIONALPARK और लेथलम कैनियन देखने को मिल जाएगा। फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में देखिए तो जो आपका बैम्बू है, मिजोरम बैम्बू के लिए बहुत फेमस है। कहा जाता है यहाँ पे बैम्बू के 21 इस मोर देन 20 स्पीसीज हैं बैम्बू के जो कि इंडिजीनियस हैं, तो उसको प्रमोट करने के लिए सरकार काम कर रही है। उससे जो मैन्युफैक्चर होते हैं उसका एक्सपोर्ट होता है नेशनली भी और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे भी, इंटरनेशनली भी। देखिए ये बैम्बू से बने हुए कुछ चीज़ हैं और इसको सरकार इंटर सेंटर भी और स्टेट गवर्नमेंट भी प्रमोट कर रही है। फिर सर्विस सेक्टर है, सर्विस सेक्टर भी जो है वो मिजोरम में अब एक्सपेंड हो रहा है और सरकार भी इसको प्रमोट करने में लगी हुई है। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है जिसमें कि स्टेट गवर्नमेंट भी आ, अपने जो राज्य है उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रही है, जैसे कि रोड्स, रेलवे, एयरपोर्ट्स, इन सारी चीज़ों को डेवलप किया जा रहा है, ठीक, जिससे कि इकोनॉमिक ग्रोथ में फ़ायदा हो। फिर बात करेंगे जो इम्पोर्टेंट ट्राइब्स हैं मिजोरम के। जो सबसे इम्पोर्टेंट ट्राइब है वो उसे लुशाई मिजो ट्राइब कहा जाता है। ये मिजोरम की लार्जेस्ट ट्राइब है जो कि मिजोरम के 60% पॉपुलेशन में भागीदारी है इसकी जनसंख्या का। और ये मैट्रिलिनियल ट्राइब है, मतलब यहाँ पे जो डिसीजन होता है वो घर की फीमेल के द्वारा लिया जाता है। तो जो मेन पावर होता है, डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो फीमेल्स के हाथों में होता है। फिर दूसरा पॉइंट ये भी है कि जो घर का प्रॉपर्टी और जो।
प्रॉपर्टी होता है वो फीमेल के, फीमेल को पास होता है। यहाँ पे मेल का ज़्यादा नहीं है रोल, फीमेल का ही है और उसी के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने घर के लोगों की देखभाल करे, ठीक है। फिर लुशाई जो कम्युनिटी है वो जानी जाती है अपने खूबसूरत हैंडलूम वर्क्स के लिए, टेक्सटाइल्स के लिए, जो उनके कल्चर का भी पार्ट है और इस चीज़ और इसके साथ ही उन लोग जाने जाते हैं अपने डांस म्यूज़िक के लिए। फिर जो दूसरा ट्राइब है वो है रालते ट्राइब। ये सेकेंड लार्जेस्ट ट्राइब है मिजोरम का, जिसमें इनकी जो जनसंख्या है वो पंद्रह प्रतिशत का, पंद्रह प्रतिशत तक है स्टेट पॉपुलेशन में। इनका भी जो है वो डिसीजन मेकर जो होता है वो घर की फीमेल में, फीमेल के पास होता है और इनमें भी जो है आपका लुशाई ट्राइब के जैसा ही इनका जो कल्चरल सिमिलैरिटीज़ होते हैं। ये अपने, ये जाने जाते हैं अपने स्किल वीविंग्स के लिए और अपने ब्यूटीफुल हैंडीक्राफ्ट्स के लिए। हमार ट्राइब है वो जो चीन हिल्स है, मैं ये कहा जाता है कि ये चीन हिल्स जो म्यांमार से वहाँ से माइग्रेट होकर एटीन सेंचुरी में इस साइड को आए थे। तो ये स्टेट का टेन परसेंट पॉपुलेशन में इनकी हिस्सेदारी है। ये इनका कुछ इस तरह से पहनावा होता है और इनमें क्या होता है कि इनमें जो डिसीजन मेकिंग पावर होता है वो घर के मेल्स के पास होता है। तो और ये लोग जाने जाते हैं वॉरियर ट्रेडिशन के लिए, ठीक। और ये अपने ब्यूटीफुल हैंडलूम टेक्सटाइल्स के लिए भी जाने जाते हैं। प्लस बात करेंगे जो दूसरा ट्राइब है वो है पावी ट्राइब। पावी ट्राइब जो है ये भी म्यांमार में ही ओरिजिन हुआ था चीन हिल्स में, लेकिन ये नाइनटीन सेंचुरी में इस साइड को आए थे मिजोरम साइड में। ये इनका जो पॉपुलेशन है वो कम है, लगभग पाँच प्रतिशत के आसपास है और इनमें जो डिसीजन मेकिंग पावर होता है वो होता है घर की फीमेल के पास। इनका भी जो कल्चरल सिमिलैरिटी देखने को मिल जाएगा लुशाई ट्राइब्स के जैसे ही है। ये भी अपने स्किल वीविंग्स के लिए और हैंडीक्राफ्ट्स के लिए जाने जाते हैं। इनका ये इनका कुछ लोकल ड्रेस इस तरह से होता है, फीमेल कुछ इस तरह से ड्रेस पहनती है। फिर आता है मारा ट्राइब। मारा ट्राइब जो है ये कुकी चीन एथनिक ग्रुप है। हाँ, मारो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है इनका, इनका खुद का। ये अपना जो भी इनका डिसीजन होता है ये कम्युनिटी के ही जो हेड होते हैं उनके द्वारा लिया जाता है। वेल, ये आपको आ, ये जो टाउनशिप है पलेतवा और मातुपी टाउनशिप में पाए जाते हैं, ये इनका मेन हब है रहने का। फिर western southern part of Tlang, Tlang township में है इनका। फिर जो आपको मिजोरम का सर्दन साइड का टाउनशिप है जैसे हक्का टाउनशिप, वहाँ पे ये पाए जाते हैं। ये अपने आप को महाराज भी कहा कह, कहलाना पसंद करते हैं, इन्हें महाराज भी कहा जाता है।
अब बात करते हैं मिजोरम के फेस्टिवल्स के लिए। छपकार कुट मिजोरम फेस्टिवल जो है वो छापचर, सॉरी छापकार नहीं, छापचर कुट फेस्टिवल है। ये जो बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है मिजोरम का, ये स्प्रिंग फेस्टिवल है जिसको हार्वेस्टिंग सीजन के टाइम पे ये सेलिब्रेट किया जाता है, जिस और इनका ये नया साल भी होता है जिसमें लोग डांसिंग और इस यही सब अपना जो भी इनका फोक चीज़ें हैं उस चीज़ को करते हैं और ये इनके लिए शुभ माना जाता है। इसमें ये अपने कल्चरल हेरिटेज को दिखाते हैं, इसको देखने के लिए भी लोग दूर-दूर से आते हैं। Then मीमकुट जो फेस्टिवल है ये भी आपका हार्वेस्ट फेस्टिवल है। ये नवंबर मंथ और ये नवंबर और दिसंबर में मनाया जाता है। ये thanks giving होता है मदर अर्थ को और ये thanks कहा जाता है कि थैंक you mother अर्थ कि आपने जो हार्वेस्ट था वो बहुत अच्छा हुआ। बस इसी में इन लोग पूजा पाठ करते हैं और इनका ये भी एक तरह से, और फिर इसमें ये प्रेयर किया जाता है कि जो आने वाला एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हो वो अच्छा हो। इस चीज़ को रिलेटेड ये फेस्टिवल है जिसमें ये डेडिकेट है नेचर को। फिर बात करेंगे अंथूरियम फेस्टिवल। ये जो फ्लावर फेस्टिवल है एक तरह से इसे कहा जाता है अंथूरियम फेस्टिवल। ये मंथ ऑफ फरवरी में सेलिब्रेट होता है जिसमें आपको बहुत सारी डाइवर्सिटी देखने को मिलते हैं फ्लावर के टाइप्स को। ये एक तरह से मिजोरम का स्टेट फ्लावर भी है। फिर आता है लुवा खटला फेस्टिवल। ये जो है वो मारा ट्राइब के द्वारा सेलिब्रेट किया जाने वाला फेस्टिवल है, त्यौहार है। ये भी थैंक्स गिविंग फेस्टिवल होता है। ये झूमिंग जो आपका एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है उसके कंप्लीशन के बाद होता है। देन नेशनल पार्क्स की बात करेंगे तो देखिए मिजोरम में बहुत सारे नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। पहला है फांगपुई नेशनल पार्क। ये लुआंगतलाई डिस्ट्रिक्ट ऑफ मिजोरम में है और ये आपको वैरायटी ऑफ फ्लोरा फोना देखने को मिलेगा जिसमें आपका इंक्लूड है ब्लिंथ ट्रैगोपन, ये कुछ इस तरह से होता है। ह्यूम फिजेंट है, ह्यूम फिजेंट जो है वो यहाँ के स्टेट का आपका स्टेट बर्ड है जिसे वावू भी कहते हैं। फिर यहाँ पे आपको माउंटेन गोट, स्लो लॉरिस और टाइगर देखने को मिलेगा। फिर मर्लिन नेशनलपार्क है, ये चंपाई डिस्ट्रिक्ट ऑफ मिजोरम में है। वैरायटी ऑफ फ्लोरा फोना देखने को मिलेगा जिसमें इंक्लूड है Asian elephant, gaur, sambar deer और वाइल्ड बोर। फिर बात करेंगे टाइगर रिजर्व की, Dampa tiger reserve. Dampa tiger reserve के बारे में बहुत एग्जाम में पूछा जाता है तो ये इंपॉर्टेंट है। ये आपको मिल जाएगा मिजोरम के चंपाई डिस्ट्रिक्ट में है। रिजर्व, टाइगर रिजर्व है स्पेशली, जिसके साथ आपको डाइवर्सिटी ऑफ फ्लोरा फोना देखने को मिलेगा, एशियन एलिफेंट, ग्वार और सांभर डियर। फिर बात करेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में लेंगटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आपको चंपाई डिस्ट्रिक्ट में, चंपाई डिस्ट्रिक्ट में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी देखने को मिल जाएगा, नेशनलपार्क भी देखने को मिलेंगे।
जिसमें फिर से आपको वैरायटी ऑफ फ्लोरा फौना देखने को मिलेगा, एशियन एलिफेंट, ग्वार, सांभर डियर और वाइल्ड बोर मिलेगा। फिर बात करते हैं नगेन पुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी आपका लुआंगतलाई डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है, जो कि ब्लिंथ ट्रैगोपन देखने को मिलेगा, मिसेस ह्यूम पिजेंट और माउंटेन गोट और स्लो लॉरिस देखने को मिलेगा। सोसाइटी की बात करें तो मिजोरम की सोसाइटी है वो क्लोज नीट कम्युनिटी है। इस अपने ट्रेडिशन और कल्चर को लेके ये काफ़ी मजबूत रहते हैं, उसको छोड़ते नहीं हैं। हाँ, और कहा जाता है कि जो मिजोरम के पर्सन पीपल्स हैं ये आपको इनके जो पूर्वज हैं वो चीन से आए थे, ठीक। और कुछ आपको म्यांमार से भी इनका माइग्रेशन देखने को मिलता है। और मीजो लैंग्वेज जो है वो तिब्बतन बर्मन लैंग्वेज फैमिली से ही निकला है। एंड तो ये तो रहा मिजोरम का detail geography, important rivers, festivals. Hope आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।